हेलो एवरीवन, आज हम लोग एमएससी Chemistry में elimination Reaction के अंदर एक, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल डिस्कस करेंगे, that is called Hofmann rule. और इसको ही हम लोग क्या बोलते हैं, Hofmann elimination भी बोलते हैं। तो देखो Hofmann elimination क्या होता है कि elimination in which least substituted alkene is the major product. ठीक है, आपको पता है इससे पहले हमने सेटजेफ रूल डिस्कस किया है, आप वो भी प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो होता क्या है, अगर हमारे पास कोई ऐसा कंपाउंड है जिसमें मोर देन वन टाइप के बीटा हाइड्रोजन होंगे तो दो टाइप की एल्किन बनती है। ठीक है, तो दो टाइप की एल्किन में क्या होता है, एक मेजर एल्किन बनती है, मतलब एक मेजर प्रोडक्ट बनता है, एक माइनर प्रोडक्ट बनता है। तो सेटजेफ में क्या होता है कि जो मोर सब्सटीट्यूटेड एल्कीन बनती है वही क्या होती है, मेजर प्रोडक्ट होती है। पर हॉफमैन में क्या है, जो लीस्ट सब्सटीट्यूटेड एल्कीन होगी वही क्या होगी, मेजर प्रोडक्ट होती है। ठीक है, तो सिंपल है, Hoff elimination in which least substituted alkene is the major product is called Hofmann rule और Hofmann elimination. ठीक है, अब देखो मोस्ट ऑफ द केसेस में आप अगर elimination Reactions पढ़ोगे तो आपको सेटजेफ ही रूल अप्लाई करोगे या सेटजेफ ही रूल लगता है। पर यहाँ पर क्या है कि हॉफमैन रूल जो होता है वो सिर्फ फोर केस में अप्लाई होता है। फोर केस में कब, when the base is bulky, अगर बेस बल्की हो मतलब लार्जर साइज हो बेस का, when the leaving group is poor, ठीक है, जो लीव करता है उसको बोलते हैं लीविंग ग्रुप, अगर वो पुअर हो, यहाँ पर लीविंग ग्रुप पुअर का मतलब है कि अगर वो लीव नहीं करेगा, लीविंग ग्रुप तो है पर वो लीव नहीं कर रहा है ईजिली, तो उसको क्या बोलते हैं, poor leaving group. Steric hindrance at beta carbon, अगर बीटा कार्बन में स्टेरिक हिंड्रेंस हो, मतलब कि वहाँ पर अगर बड़े बड़े ग्रुप लगे हों तो वहाँ पर क्या होता है, बेस अटैक नहीं कर पाता है। ठीक है, अभी देखेंगे इनको। When the alkyl halide contains one और मोर डबल बॉन्ड। ठीक है, तो इन चार केसों में हॉफमैन रूल लगता है, ये आपको अच्छे से याद होने चाहिए, तभी हम लोग प्रोडक्ट को प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि वेदर it is minor और मेजर। तो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे when the base is bulky. अब देखो जब बेस बल्की होगा, बल्की का मतलब होता है लार्जर इन साइज या बड़ा साइज। ठीक है, अब देखो जैसे एग्जांपल दे रखा है, ये हमारे पास है एल्काइल हैलाइड। ठीक है, ध्यान देना थोड़ा सा, इस कार्बन को जिसके साथ हैलोजन जुड़ा है उस कार्बन को हम लोग क्या बोलेंगे, अल्फा कार्बन बोलेंगे। क्या बोलेंगे, अल्फा कार्बन। और अल्फा कार्बन से जो, जो डायरेक्टली अटैच्ड कार्बन होते हैं उनको बोलते हैं बीटा कार्बन। तो ये भी बीटा कार्बन है और ये भी बीटा कार्बन है और ये भी बीटा कार्बन है, क्योंकि ये अल्फा से जुड़े हैं। ठीक है, तो इसमें कितने हाइड्रोजन है बताओ, इसमें तीन हाइड्रोजन है, इसमें तीन हाइड्रोजन है, इसमें एक हाइड्रोजन है। तो ये जो वाले जो सी एच थ्री वाले जो हाइड्रोजन हैं तीन, ये और ये हाइड्रोजन एक ही जैसे हैं। एक ही जैसे कहने का मतलब है कि ये इसमें क्या है, ये सी एच थ्री के बगल में क्या जुड़ा है, सी एच बी आर जुड़ा है, उसके बगल में ये जुड़ा है। ठीक है, इसके रिस्पेक्ट में देखें तो इसके बगल में क्या जुड़ा है, सी एच सी बी आर जुड़ा है। ठीक है, उसके बाद क्या है, सी एच वाला बड़ा ग्रुप। तो सेम टू सेम ये सी एच थ्री एक जैसे हैं। तो हम लोग क्या बोलेंगे, जो छः बीटा हाइड्रोजन वो एक टाइप के हैं और एक बीटा हाइड्रोजन है वो एक टाइप का है, तो दो टाइप के एल्किन बनेंगे, दो टाइप के, ये एक टाइप के, ये एक टाइप के। कितने टाइप के बीटा हाइड्रोजन है, दो टाइप के बीटा हाइड्रोजन है, तो दो टाइप की एल्किन बनेंगी। ठीक है, अब देखो अगर बेस बल्कि होगा तो क्या होगा, बेस बल्कि होगा तो आपको पता है अगर यहाँ से प्रोटॉन अब्स्ट्रैक्ट करना है बेस को तो यहाँ पर पहुँचना पड़ेगा। ठीक है, क्योंकि बेस का साइज़ कैसा है, लार्जर है, तो यहाँ पर से क्या होता है कि ये थोड़ा सा रिपल्सन फेस करता है, क्योंकि बड़ा साइज है तो यहाँ पर घुस नहीं पाता है अच्छे से। तो यहाँ से प्रोटॉन निकालेगा तो सही, पर इसके कंपेयर में देखो यहाँ या तो यहाँ से या तो यहाँ से, इनके कंपेयर में यहाँ से ईजिली नहीं निकाल पाएगा, ईजिली निकालेगा यहाँ से, या तो यहाँ से निकालेगा हाइड्रोजन या तो यहाँ से निकालेगा, क्योंकि ये आपको पता है साइड में है, साइड में बेस चुपचाप आके यहाँ से हाइड्रोजन निकाल लेगा। जबकि यहाँ पर इस प्रोटॉन को निकालने के लिए बेस को यहाँ अंदर जाना पड़ेगा, अंदर जाने के बाद क्या होगा, इसके एल्काइल जो ग्रुप हो इसके पीछे साइड वो रिपल्सन फेस करेंगे इसके साथ, ठीक है। तो यहाँ से हाइड्रोजन निकालेंगे तो वो वाला प्रोडक्ट क्या होगा, मेजर प्रोडक्ट बनेगा। तो देखते हैं एक बार यहाँ से अगर हाइड्रोजन निकालेंगे तो क्या होगा, यहाँ से हाइड्रोजन निकल जाएगा और बीटा से क्या निकलेगा, हेलोजन निकल जाएगा। तो अल्फा बीटा के बीच में क्या आता है, डबल बॉन्ड आता है, तो देख सकते हो इतना बन जाएगा। फिर ये दोनों तो वैसे ही रहेंगे, ठीक है। तो ये बन गया। अब अगर यहाँ से बीटा हाइड्रोजन निकाले तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, सी एच टू, और यहाँ पर क्या आएगा, डबल बॉन्ड आ जाएगा, ठीक है। और यहाँ से हाइड बी आर निकल जाएगा, तो अल्फा बीटा के बीच में फिर भी डबल बॉन्ड, तो ये लिखा है मैंने पहले से ये वाला, ठीक है। तो इसको बोलते हैं मोर सब्स्टिट्यूटेड। मोर सब्स्टिट्यूटेड क्यों बोलते हैं, क्योंकि अगर हम इस डबल बॉन्ड को देखें, इस डबल बॉन्ड को छोड़ के देखो कितने, इस डबल बॉन्ड के साथ कितने एल्काइल ग्रुप जुड़े हैं, एक दो तीन चार, चार एल्काइल ग्रुप। इस डबल बॉन्ड के साथ देखो सिर्फ कितना एल्काइल ग्रुप है, एक और एक इधर का है, तो दो ही तो एल्काइल ग्रुप है इस डबल बॉन्ड के साथ। तो जहाँ पर ज़्यादा एल्काइल ग्रुप जुड़े होते हैं जिस डबल बॉन्ड में, उसको बोलते हैं मोर सब्स्टिट्यूटेड एल्कीन, और उसके ज़्यादा हाइपर कंजुगेशन स्ट्रक्चर बनते हैं। सेटजेफ में मैंने डिस्कस किया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर मोर स्टेबल यानी मेजर प्रोडक्ट इसको होना चाहिए था, पर ये होता है मेजर प्रोडक्ट कौन सा, लेस सब्स्टिट्यूटेड एल्कीन, क्योंकि यहाँ से प्रोटॉन निकालने में इसको कोई दिक्कत नहीं आएगी, यहाँ से निकालने में बहुत दिक्कत आएगी। तो ये वाला जब यहाँ से प्रोटॉन निकालेगा तो वो वाला प्रोडक्ट ये वाला है, ठीक है। तो, तो पहला केस समझ में आ रहा है। तो दूसरा केस क्या है हमारा, देखो when the leaving group is poor, ये वाला। सबसे पहले हमको ये पता होना चाहिए कि ये पुअर लिविंग ग्रुप की लिविंग ग्रुप क्या होता है। लिविंग ग्रुप क्या होता है, देखो जैसे इससे ऊपर वाले कंपाउंड में आपने देखा बी आर है, ये भी लिविंग ग्रुप है, ठीक है। तो ये भी यहाँ से हट जाता है, जो मतलब रिमूव हो जाएगा हेलोजन, वो लिविंग ग्रुप। तो यहाँ पर हेलोजन की जगह में क्या है, यहाँ पर हेलोजन में कौन सा जुड़ा है हेलोजन, ये जुड़ा है फ्लोरीन जुड़ा है। अब ये लिविंग ग्रुप होता है पुअर, अब पुअर क्यों होता है अभी बताएंगे, ठीक है। पुअर लिविंग ग्रुप मतलब ये यहाँ से टूटेगा ही नहीं, अगर टूटेगा नहीं तो क्या परेशानी होगी वो देखते हैं हम लोग, ठीक है। अब देखो सेम, अब यहाँ पर बेस जो है वो छोटा है, तो यहाँ पर बेस बड़ा नहीं है, तो याद रखो वो यहाँ से भी निकाल सकता है और यहाँ से भी प्रोटॉन ईजिली निकाल सकता है। बेस, बेस, बेस को प्रॉब्लम यहाँ भी नहीं आएगी, यहाँ भी नहीं आएगी, क्योंकि छोटा सा है, ठीक है। प्रॉब्लम कहाँ पर आएगी वो देखते हैं, थोड़ा समझने की ज़रूरत है इसमें अभी। तो देखो जैसे हमारे पास ये है, हमारे पास है एक ये एल्काइल हैलाइड है, ये बेस क्या करेगा अभी थोड़ा ध्यान देना। अब ये बेस क्या करेगा, बीटा हाइड्रोजन ये भी है, बीटा हाइड्रोजन यहाँ भी, यहाँ पर भी है। तो एक बार यहाँ से निकालते हैं, एक बार यहाँ से निकालते हैं प्रोटॉन, तो देखते हैं क्या होता है। C H three C H, अब देखो जैसे प्रोटॉन निकालेगा तो सी यहाँ पर क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज आएगा, आएगा ना। उसके बाद क्या आएगा, सी एच एफ, और यहाँ पर भी क्या होता है सी एच थ्री। सपोज करो हम यहाँ से निकाल रहे हैं तो क्या बन जाएगा C H three C H two, उसके बाद क्या सी एच एफ, और यहाँ पर क्या होता है सी एच टू नेगेटिव आएगा अगर यहाँ से निकालेंगे तो प्रोटॉन ये बनेगा, ठीक है। अब इसमें क्या होता है देखो, जैसे जो ये लिविंग ग्रुप पुअर है ना, अगर सपोज करो ये अच्छा लिविंग ग्रुप होता, मतलब बेटर लिविंग ग्रुप होता या गुड लिविंग ग्रुप होता, तो क्या होता है जैसे ही यहाँ से प्रोटॉन निकलता है ना, इसे यहाँ से जैसे प्रोटॉन निकलता, जैसे यहाँ से प्रोटॉन निकलता ऐसे, तो वैसे क्या होता है ये भी लीव करता, ठीक है, अगर ये बेटर लिविंग ग्रुप होता तो या गुड लिविंग ग्रुप होता तो। पर क्योंकि फ्लोरीन है, फ्लोरीन पुअर लिविंग ग्रुप होता है, तो उससे क्या होता है कि जैसे ही हम लोग यहाँ से प्रोटॉन निकालेंगे ना, उतनी ही जल्दी, तो उतनी उसी समय ये फ्लोरीन अपनी जगह से नहीं निकलता है। तो उससे क्या होगा कि जो ये कार्बन पर नेगेटिव आ जाएगा, देखो क्योंकि प्रोटॉन निकालोगे तो बॉन्ड इधर को शिफ्ट होगा, तो कार्बन पर क्या आ जाएगा, नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है, मतलब कार्बे एनाइन बन गया ये कार्बे एनाइन, ठीक है। तो कितना डिग्री कार्बे एनाइन है, यह है टू डिग्री कार्बे एनाइन है, ठीक है। अगर मैं यहाँ से निकालूँ प्रोटॉन तो क्योंकि ये पुअर लिविंग ग्रुप है, अगर पुअर लिविंग ग्रुप नहीं होता तो क्या होता, वो यहाँ पर नेगेटिव चार्ज बनता ही नहीं, वो तुरंत क्या होता यहाँ पर बॉन्ड बन जाता, एल्किन बन जाता और ये यहाँ से लिविंग ग्रुप लीव हो जाता, अगर बेटर या गुड लिविंग ग्रुप होता तो, ठीक है, क्योंकि पुअर लिविंग ग्रुप है तो वो अच्छे से उतनी जल्दी लीव नहीं करता, तो यहाँ पर क्या आएगा, कार्बन पर नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, ये देखो, ठीक है। तो ये कितना डिग्री बन गया, ये बन गया वन डिग्री कार्बे एनाइन, ठीक है। और आपको पता होगा कि two degree carbanion anion is less stable, less stable, और वन डिग्री जो कार्बे एनाइन होता है वो क्या होता है, मोर स्टेबल कार्बे एनाइन होता है। तो आपको पता चल गया होगा कि अगर हम यहाँ से प्रोटॉन निकालेंगे तो कार्बे एनाइन स्टेबल बनेगा यहाँ से निकालने पर, ठीक है। उसके बाद आपको पता ही है ये लिविंग ग्रुप लीव कर जाएगा और ये बॉन्ड यहाँ आ जाएगा, तो यहाँ पे एल्किन बन जाएगा, लेस सब्स्टिट्यूटेड एल्किन, तो यहाँ पर दिखा है, ठीक है। तो ये कैसे बना आपको समझ में आ गया होगा, और ये कैसे बना आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ से बनने पर कौन सा कार्बे एनाइन बन रहा था, वन डिग्री बन रहा था, तो ये मेजर प्रोडक्ट बनता है, ठीक हो गया दो केस। अब हमारे पास दो केस और बचे हैं, कौन से बचे हैं, steric hindrance at beta carbon. तो देखो स्टेरिक हिंड्रेंस, देखो अब ये हमारे पास बेस तो कैसा है, छोटा है, इससे कोई प्रॉब्लम है नहीं। तो ये है अल्फा कार्बन, ये कैसा है बीटा, और ये भी कैसा है बीटा, और ये कैसा है फिर से बीटा। तो ये वाले बीटा तो एक ही जैसे हैं, चाहे यहाँ से निकालो प्रोटॉन चाहे यहाँ से निकालो, एक ही बात है। और यहाँ से निकालो तो दूसरा प्रोडक्ट बनेगा। अगर सपोज that कि मैं यहाँ से निकाल रहा हूँ, कहाँ से, यहाँ से प्रोटॉन निकाल रहा हूँ, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, फिर सी एच बन जाएगा, और यहाँ से लीप क्या करेगा, ब्रोमीन लीप करेगा, तो अल्फा बीटा के बीच में क्या आएगा, डबल बॉन्ड। तो ये देखो ऐसा बन गया। अगर मैं यहाँ से निकालूँ तो कौन सा प्रोडक्ट बनेगा, ये प्रोडक्ट बनेगा, ठीक है। इसको बोलते हैं लेस सब्स्टिट्यूटेड क्योंकि इसमें डबल बॉन्ड के साथ सिर्फ दो एल्काइल ग्रुप जुड़े हैं। इसको बोलते हैं मोर सब्स्टिट्यूटेड क्योंकि इसमें तीन एल्काइल ग्रुप जुड़े हैं।
ठीक है। तो अब ये क्या होगा कि जो लेस सब्स्टिट्यूटेड एल्कीन है वो क्या होता है, मेजर प्रोडक्ट बनता है। ये क्यों बनता है देख सकते हो आप, क्योंकि ये स्टेरिक हिंड्रेंस बीटा कार्बन पर स्टेरिक हिंड्रेंस है। देखो अगर सपोज करो यहाँ से प्रोटॉन निकालेगा, यहाँ से प्रोटॉन निकालेगा बेस, तो कोई प्रॉब्लम इसको होने वाली नहीं है, आराम से निकाल सकता है, क्योंकि इसके इधर इधर को कोई ग्रुप जुड़े नहीं है जो इसको रोक सके, ठीक है। जैसे यहाँ पर अटैक करने गया तो आपको पता है इतना बड़ा ग्रुप है, देख रहे हो इतना बड़ा ग्रुप, ये है स्टेरिक हिंड्रेंस। ये क्या करेगा, बेस को इस रास्ते से प्रोटॉन निकालने में निकालने नहीं देगा, ठीक है, या निकालने में प्रॉब्लम क्रिएट करेगा ये बड़ा सा ग्रुप, ठीक है। इसको बोलते हैं स्टेरिक हिंड्रेंस, मतलब कि बेस के रास्ते पर रुकावट डालेगा ये ग्रुप, जबकि यहाँ पर कोई है नहीं, तो यहाँ से आराम से प्रोटॉन निकाल के ये वाला प्रोडक्ट बन जाएगा, ये वाला, ठीक है। और लास्ट है when the alkyl halide contain one और मोर डबल बॉन्ड। अगर एल्काइल हैलाइड में वन और मोर डबल बॉन्ड है, कहाँ पर, गामा कार्बन पर, जो आपको पता है ये क्या होता है अल्फा, कौन सा होता है बीटा, ये कौन सा है गामा कार्बन, ये कौन सा है गामा कार्बन, ठीक है। यहाँ भी क्या है बीटा, ठीक हो गया ना, ये क्या है गामा, ये भी क्या है गामा, तो यहाँ पर तो कोई डबल बॉन्ड है नहीं गामा, यहाँ पर डबल बॉन्ड है, ठीक है। अब इससे क्या होगा देखो, सपोज करो कि यहाँ पर बेस छोटा है, तो अगर प्रोटॉन यहाँ से निकालेगा तो कौन सा प्रोडक्ट बनेगा, ये वाला बनेगा, देख सकते हो यहाँ से प्रोटॉन निकलेगा तो यहाँ पर सी बन जाएगा और यहाँ से हेलोजन निकल जाएगा, तो डबल बॉन्ड यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ से निकाले तो यहाँ पर डबल बॉन्ड आ जाएगा, देख सकते हो ये, ठीक है। अब ये क्या है, लेस सब्स्टिट्यूटेड है, देख सकते हो, क्योंकि ये मोर सब्स्टिट्यूटेड है, क्योंकि इसमें कितने डबल बॉन्ड के साथ कितने ग्रुप है, एक दो, एक इधर को तीन, इसमें कितने हैं, एक इधर को, एक इधर को दो ही है, है कि नहीं। तो इसको बोलेंगे मोर सब्स्टिट्यूटेड, इसको बोलेंगे लेस सब, सॉरी इसको, अ, हाँ ये लेस सब्स्टिट्यूटेड है, ठीक है। जो लेस सब्स्टिट्यूटेड है वही क्या बनता है मेजर प्रोडक्ट। इसका कारण क्या है कि अगर प्रोटॉन यहाँ से निकालें तो यहाँ पर डबल बॉन्ड आ जाएगा, वो डबल बॉन्ड इसके साथ कंजुगेशन में होगा, देखो डबल सिंगल डबल, और जहाँ पर कंजुगेशन होता है आपको पता है वहाँ पर रेजोनेंस होता है, वो क्या होता है स्टेबल होता है। जबकि इसमें डबल बॉन्ड यहाँ पर बनने से इस बेंजीन के साथ ये कंजुगेशन में नहीं आ पाया, क्योंकि डबल सिंगल सिंगल है, ठीक है। तो इसलिए ये वाला मेजर प्रोडक्ट बनता है। तो हॉफमैन इन चार केसों में ही अप्लाई होता है।